Friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का टॉपिक है कि आपके पार्टनर की पहली पसंद क्या है। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं। मैं पहले ही बता दूं कि ये रीडिंग जो है उन लोगों के साथ रेजोनेट करेगी जिसमें थर्ड पार्टी सिचुएशन है। अगर आपको लगता है कि आपकी लाइफ में कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन है, ये थर्ड पार्टी सिचुएशन आपके पार्टनर के लाइफ में कोई कैरियर हो सकता है, कोई फैमिली हो सकती है, कोई एक्स हो सकता है, कोई गर्लफ्रेंड हो सकती है, कोई रोमांटिक पार्टनर हो सकता है, ठीक है। तो आपको ये देखना है कि आपके पार्टनर की पहली पसंद क्या है, क्या उन लोगों को पसंद करते हैं आपके पार्टनर या आपको पसंद करते हैं। तो हमारा आज का टॉपिक जो है बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है मेरे व्यूअर्स। काफ़ी लोगों को इंतजार था पर कुछ प्रॉब्लम थी जो मैं ये टॉपिक नहीं बना पा रही थी कि आपके पार्टनर की पहली पसंद क्या है, क्या वो थर्ड पार्टी को पसंद करते हैं, क्या वो आपको पसंद करते हैं। तो चलिए दोनों के बीच में हम कार्ड निकालेंगे और देखेंगे कि थर्ड पार्टी के लिए क्या कार्ड निकलते हैं और आपके लिए क्या कार्ड निकलते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ बताएं कि मेरे व्यूअर्स के पार्टनर की पहली पसंद क्या है, ठीक है, पहली पसंद क्या है। ओ my God, बहुत सारे कार्ड्स आ रहे हैं। चलिए देखते हैं कि पहले आपके लिए कार्ड निकालते हैं, ठीक है, आपके लिए कार्ड निकालते हैं कि मेरे व्यूअर्स के जो पार्टनर हैं उनकी पहली पसंद कौन है, ठीक है। ओके डियर, तो यहाँ पर आपके पार्टनर की जो पहली पसंद है वो हमने देख ली है कि क्या है। आपके लिए कार्ड्स निकल चुके हैं। बात करी जाए बॉटम की एनर्जी से इस डेक की, तो डियर यहाँ पर है ace of cups, six of wands, ठीक है। तो ace of cups, six of wand, ये दोनों ही कार्ड बहुत ही पॉजिटिव आए हैं। चलिए अब हम कार्ड देख लेते हैं। पहले देखते हैं कि आपके लिए क्या कार्ड निकले, फिर हम थर्ड पार्टी के लिए कार्ड निकालेंगे। ओके डियर, तो पहले आपके लिए कार्ड निकाले हैं मैंने, तो आपके लिए देखा जाए, ओ my God, hierophant. अगर डियर आपके पार्टनर की बात करी जाए कि आप उनकी पहली पसंद है या नहीं, तो डियर मैं आपको बता दूं कि वो पार्टनर जो है कहीं ना कहीं आपसे लव मैरिज करना चाहते हैं, शादी करना चाहते हैं, किसी तरह की मिसिंग एनर्जी में दिख रहे हैं आपके पार्टनर, आपको लेकर मैनिफेस्ट किया जाता है। तो यहाँ पर बात करी जाए आपके पार्टनर की कि आपके पार्टनर की पहली पसंद कौन है, तो ऑफकोर्स आप ही उनकी पहली पसंद है। पर डियर कुछ तो ऐसी प्रॉब्लम्स है जहां पर ये हैंग है। आपको पता है अच्छे से कि ये प्रॉब्लम क्या है, क्या कोई थर्ड पार्टी है या कोई है जिसके कारण ये पार्टनर जो है, क्योंकि यहाँ पर भी आपने देखा कि आप उनकी पहली पसंद है, आपको ऑफर करना चाहते हैं, विक्ट्री हासिल करना चाहते हैं, आपके साथ में जीत हासिल करना चाहते हैं, पर क्या करे ये पार्टनर। देखिए क्या करे, यहाँ पर ये कार्ड ही ऐसा आया है, ये कार्ड बता रहा है कि यहाँ पर कोई तो ऐसा इन्वॉल्व है जो नहीं चाहता है कि आपके पार्टनर और आपका रिश्ता इतना खूबसूरत हो, आपके पार्टनर और आपके बीच में इतनी खूबसूरत एनर्जी रहे। ज्वेलस है कोई तो है जो ज्वेलस है आपकी जिंदगी से, बहुत ज्यादा ज्वेलस होता है। यहाँ पर सन का कार्ड है डियर, और यहाँ पर है नाई किंग ऑफ कप्स। देखिए किंग ऑफ कप्स भी है, क्वीन ऑफ कप्स भी है, आप दोनों कपल आ चुके हैं मेरे हाथ में। और मैं यही कहूंगी कि यहाँ पर ये जो जोड़ी आई है, ईश्वर इनको हमेशा बनाए रखे। जो लोगों की जोड़ी यहाँ पर आई है, यूनिवर्स से प्रे है मेरी कि आप लोगों का ये रिश्ता हमेशा बना रहे, क्योंकि यहाँ पर आपके पार्टनर भले ही आपसे दूर हो गए हैं, आपके साथ में no contact चल रहा है। कुछ लोगों के लिए ऐसी सिचुएशन हुई है कि no contact चल रहा है, स्थितियां अच्छी नहीं है, पर डियर फिर भी आपके पार्टनर जो है इमोशनली तौर पर आपसे अटैच हैं, वो आपको भूल नहीं पाते हैं। यहाँ पर आपके पार्टनर का कुछ कर्मा चल रहा है, <laughs> सॉरी, कुछ तो कर्मा चल रहा है आपके पार्टनर का, जहां पर ये पार्टनर उलझे हुए हैं, कुछ ना कुछ तो इनकी लाइफ में चल रहा है डियर, जो आपकी तरफ ये आ नहीं पा रहे हैं। प्यार इनको है, 100% प्यार है, इस रिश्ते पे काम भी करना है, पर अटकन है, कुछ तो अटका हुआ है, कुछ तो अटकन है आपके पार्टनर की जिंदगी में, ये चीज यहाँ पर दिख रही है। बात करी जाए कि आपके पार्टनर की पहली पसंद, डियर आपके पार्टनर आपको बहुत पसंद करते हैं, बहुत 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 पसंद करते हैं, हर पल हर क्षण वो आपको मैनिफेस्ट करते हैं। क्योंकि यहाँ पर ऐसा दिख रहा है कि आपके पार्टनर, जिस पार्टनर की यहाँ पर बात हो रही है, ये पार्टनर ऐसे हो सकता है कि आपको कप ऑफर करना चाहते हैं, आपके रिश्ते पे काम करना चाहते हैं, विक्ट्री हासिल करना चाहते हैं, आपके साथ में शादी करना चाहते हैं, ड्रीम्स हैं इनके, कुछ सपने हैं आपके साथ में, पर कोई थर्ड पार्टी आपके लाइफ में कंट्रोल कर रही है। कोई तो ऐसी एनर्जी है यहाँ पर जो आपके पार्टनर को 100% कंट्रोल करती है, 100% उनके ऊपर इस कदर उसने कंट्रोल कर रखा है कि ये पार्टनर जो है आपको चाहते हुए भी आपको क्लियरिटी नहीं दे पा रहे। तो यहाँ पर ये क्लियर है कि आप उनकी पहली पसंद हो। देखिए आपके पार्टनर आप में क्या पसंद करते हैं, आपके पार्टनर को आपकी केयर बहुत पसंद है। आप जिस तरह से केयर करते हो, आप जिस तरह से लव करते हो ना, वैसा बंदा उनको कहीं मिला नहीं है या बंदी उनको मिली नहीं है। कहने का मतलब है कि आपके पार्टनर को वैसी पार्टनर आज तक मिली नहीं है जो उनको उसी तरह का लव करे। आपके पार्टनर को पसंद होगा कि उनके कंपैरिजन में कोई लव करे, जिस तरह का आपके पार्टनर आपसे लव करते हैं उसी तरह का वो चाहते हैं कि आप भी उनसे लव करें। तो वो वाली चीज यहाँ पर दिख रही है डियर। ये पार्टनर आपको लेकर बहुत कुछ मैनिफेस्ट करते हैं, पता नहीं इनके दिल में क्या क्या चलता रहता है, क्योंकि ये इमोशनली आपसे बहुत अटैच हैं, बहुत ज्यादा अटैच हैं। इनका बस चले ना तो ये तुरंत आपसे मैरिज कर ले, तुरंत आपसे शादी कर ले। शादी के दो दो कार्ड्स आए हैं, देखिए यहाँ पर भी ये चाहते हैं आपके साथ में लव मैरिज करना, यहाँ पर भी ये विक्ट्री हासिल करना चाहते हैं, इस रिश्ते में आगे बढ़ना चाहते हैं। पर डियर कुछ तो ऐसे उलझन है, कुछ लोग ऐसे इन्वॉल्व हैं जहां पर आप की लाइफ में है कोई तो ऐसा कपल है जो आपके रिश्ते से कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ज्वेलस है। आपके पार्टनर जो मैनिफेस्ट करते हैं ना, उसमें वो उन लोगों के लिए भी सोचते हैं कि वो लोग जो आप लोगों के रिश्ते में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, वो लोग जो आप दोनों के रिश्ते से बहुत ज़्यादा ज्वेलस है, जिन्होंने अभी तक आप दोनों के बीच में डिस्टेंस लाया है, तो आपके पार्टनर चाहते हैं कि वो डिस्टेंस जो लेके आए हैं, जो डिस्टेंस लोगों ने क्रिएट करा है आप दोनों के रिश्ते में, वो कहीं ना कहीं खत्म हो जाए। और वो लोग जो हैं आपके, हो सकता है आपके पार्टनर के कोई कार्मिक रिलेशन हो या फिर आपके रिश्ते से लगते हो, पर डियर जिसके भी कारण से यहाँ पर प्रॉब्लम हुई है, आपका पार्टनर बस मैनिफेस्ट कर रहा है दिन रात कि वो प्रॉब्लम आपके और आपके पार्टनर की ज़िंदगी से चली जाए। तो यहाँ पर आपके पार्टनर उलझे तो हुए हैं, दूसरों के बीच में स्टक भी हैं, पर डियर अपनी विश को पूरा करने के लिए दिन रात बैलेंस कर रहे हैं, दिन रात एक एक पल इन्होंने बैलेंस करने की स्थान रखी है। पूरी तरह से दिख रहा है कि ये बैलेंस करने के लिए बैठे हुए हैं आपके पार्टनर, मैनिफेस्ट करते रहते हैं। मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आप में से काफी लोग आप भी मैनिफेस्टेशन वर्क शुरू किए हैं अभी अभी। हो सकता है कि आपने किसी टैरो को देखकर ये कुछ नया चालू किया है, कोई चैंटिंग वगैरह कर रहे हो, कोई मेडिटेशन कर रहे हो, या कोई ऐसा म्यूजिक सुन रहे हो जिससे आप अपने आप को हील कर रहे हो। तो वो एनर्जी पे यहाँ पर फील हो रही है कि आप अपने आप को बहुत ज़्यादा चेंज कर रहे हो, आप अपने आप को चेंज करते हुए दिख रहे हो डियर। आपका जो मैनिफेस्टेशन है और आपके पार्टनर का जो मैनिफेस्टेशन है वो वर्क कर रहा है कहीं ना कहीं। आपके पार्टनर जो है, कुछ लोगों के पार्टनर हैंग्ड है, क्यों? क्योंकि ये जो थर्ड पार्टी है वो रोकती है आपके पार्टनर को, बार बार रोकती है, किसी ना किसी तरह की कोई एनर्जी आपके पार्टनर तक सेंड करती है। जैसे आप अपने पार्टनर को मैनिफेस्ट करते हो, उसी तरह ये थर्ड पार्टी भी कुछ ना कुछ मैनिफेस्टेशन करती रहती है दिल में, जाने अनजाने ही सही, पर डियर ये कुछ कुछ ऐसी बातें मैनिफेस्ट कर लेती है जो कभी कभी हो जाती है। तो वो चीज़ यहाँ पर दिखाई दे रही है। और डियर यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि ये जो पार्टनर हैं स्टक हैं देखिए ये पार्टनर जो है कहीं ना कहीं ऐसी उलझनों में उलझे हैं डियर, आप यकीन मानिए कि आपसे मोहब्बत तो है, प्यार तो है, लव करते हैं, पर क्या करे, हालातों को देखते हुए तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये पार्टनर आपको शायद कमिटमेंट नहीं दिए होंगे, क्योंकि आप इनकी पहली पसंद हो, आपको पहली नज़र में इन्होंने पसंद किया होगा, पर क्या करे, क्योंकि यहाँ पर जिसके पालन पोषण में ये पले बड़े हैं ना, उसके अगेंस्ट जाने में इनको बहुत दिक्कत हो रही है। उसके अगेंस्ट जाने में उनको ऐसा लग रहा है कि ये कोई चीटिंग करेंगे, ये धोखा दे रहे हैं अपने परिवार को। यहाँ पर ये चीजें सोच रहे हैं आपके पार्टनर, अपने फैमिली के दबाव में इस कदर हैं, इनके कंट्रोल में इस कदर है कि ये इनसे बाहर नहीं निकल पाते हैं। तो है, कुछ लोगों के पार्टनर हैं इस कदर कंट्रोल में है कि वो उस थर्ड पार्टी के कंट्रोल से नहीं निकलना चाहते हैं। चाहत तो है उनकी आपके साथ में एक न्यू बिगनिंग करने की, एक न्यू स्टार्ट करने की, है ना, आपसे शादी करने की, आपको हासिल करने की। आपसे बोलते भी होंगे कि आपको हासिल करना चाहते हैं, आपके साथ में रहना चाहते हैं, आपके बगैर नहीं रह सकते हैं, कहा भी होगा, खूब कस्में वादे किए होंगे। पर डियर ये पार्टनर जो है ये बस अभी एक समय के चक्र में फंसा हुआ है और इस समय के चक्र के आगे इस पार्टनर की कुछ भी नहीं चलने वाली, क्योंकि समय नहीं है। मैं यहाँ पे बता दूं, समय नहीं है अभी मिलन का। तो यहाँ पर ये चीजें क्लियर तरीके से दिख रही है। ये पार्टनर चाहत तो है, मैनिफेस्टेशन भी कर रहे हैं आपके लिए गजब का कि किसी तरह से कोई तो यूनिवर्स डिवाइन कुछ तो करिश्मा कर दे, समय का पहिया जो है जहाँ ठहर गया है वहां से आगे बढ़ जाए। बस ये दिन रात इनकी प्रेयर है और आपसे कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, अपने इमोशंस आपको बताना चाहते हैं, ये बताना चाहते हैं कि तुम मेरा इंतजार कर लो, थोड़े टाइम ही सही। पर डियर यहाँ पर आपके पार्टनर ने आपको बहुत वेट कराया है, काफी लोगों को तो इतना वेट करा दिया है इस थर्ड पार्टी के कारण कि आप लोगों में से काफी लोग तो मूव ऑन कर चुके हो और आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो आज भी इनका वेट कर रहे हैं तो थक गए हो, बहुत ज्यादा थक हार गए हो। पर आपकी होप है कि अगर ये पार्टनर जो है आपकी जिंदगी में आ जाता है तो आज भी आप इनको एक्सेप्ट करने को तैयार हो। इस थर्ड पार्टी को छोड़कर अगर ये आपकी जिंदगी में आता है तो आप में से काफी लोग ये चाहते हो कि आप इनको एक्सेप्ट कर लोगे, क्योंकि आप इनके बिना नहीं जी सकते हो। आज भी आप इन पर डिपेंड हो, आज भी आपकी यादें जो है इनके साथ जीने का एक सपना है आपका, वो चीज यहाँ पर दिख रही है। आप चाहते हो कि ये पार्टनर जो है जिस भी थर्ड पार्टी में उलझा है वहां से निकल जाए, वहां से सारे बंधन तोड़ दे और आपकी तरफ एक विक्ट्री हासिल करे, आपकी तरफ आए, आपको कमिटमेंट दे, आपको प्रपोजल दे, ये आप चाहते हो। जिस भी आपके पार्टनर को ईगोइस्टिक लोगों का साथ मिला है और ये पार्टनर भी बहुत ईगोइस्टिक रहे हैं डियर। हो सकता है इस पार्टनर ने आपको पास्ट में बहुत ज़्यादा धोखे दिए हैं, बहुत ज़्यादा झूठ बोले हैं आपके साथ में, कुछ चीटिंग इन्होंने ऐसी करी थी कि जहां पर ये पार्टनर जो थे इनके चीटिंग, इनके धोखे के कारण बहुत लोगों ने आपको कहीं ना कहीं हर्ट किया है। हो सकता है आपके अपनों ने आपको कहा हो कि आपका पार्टनर जो है वो सही नहीं है, आपके फ्रेंड्सों ने कहा हो, पर आप नहीं माने। पर यहाँ पर हालात अब जब खराब हो चुके हैं, हालात जब पूरी तरह से बाहर जा चुके हैं कंट्रोल से, तब आपको एहसास हो रहा है कि शायद आपने अपने पार्टनर को गलत चूज किया था, है ना। कहीं कहीं आपको कभी कभी ऐसा लगता है जब दुनिया, समाज आपको ताने मारती है, दिक्कतें देती है, प्रॉब्लम आपकी लाइफ में आती है, तो आपको कभी लगता है कि ये पार्टनर को आपने गलत तरीके से चूज किया था, काश आप इन्हें चूज ना करते। पर डियर एक पल में आप फिर सोचते हैं कि नहीं, यही मेरा प्यार है, यही मेरे नसीब में लिखा हुआ था और मेरा और इसका एक रिलेशन जो है वो यूनिवर्स की तरफ से बन के आया है, यही मेरे भाग्य में लिखा था, तो मैं क्या कर सकती हूँ। तो बहुत सारी चीजें आप कॉम्प्रोमाइज कर जाते हैं, बहुत सारी चीजों को आप ले लेते हैं, वो चीज यहाँ पर दिख रही है क्लियर तरीके से। और डियर बात करी जाए तो यहाँ पर आपके पार्टनर आपसे किसी तरह का कोई कम्युनिकेशन करेंगे, किसी तरह की कोई बात आपसे कर सकते हैं। आपको अपने दिल का सारा हाल ये पार्टनर बताने वाले हैं। कहीं ना कहीं ये आपको बोल सकते हैं किसी तरह की कोई हाय हेलो, किसी तरह का कोई तो बात यहाँ पर होगी डियर। शुरुआत तो आपसे करना है, सेलिब्रेशन चाहते हैं आपके साथ में, एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, नए सिरे से जिंदगी जीना चाहते हैं आपके पार्टनर, ठीक है। हो सकता है कि जब आपके पार्टनर और आप साथ में थे तब डियर आपके पार्टनर ने आपसे शादी का वादा किया था, किसी तरह का कोई कमिटमेंट आपको दिया था, पर ये पार्टनर कर नहीं पाए, इसलिए ये हैंग्ड हो चुके हैं, क्योंकि इन्होंने शायद अपने फैमिली वालों से बात करी थी और फैमिली ने क्या करा, इनकार कर दिया रिश्ते से। तो यहाँ पर आपके पार्टनर जो है आपसे भी बात करना बंद कर दिए, no contact हो गया है काफी लोगों के लिए। तो ये चीजें दिख रही है। पर डियर हम बात कर रहे हैं कि आपके पार्टनर की पहली पसंद कौन है, तो पहली पसंद तो आप ही के साथ में है, आप ही के साथ में बात करना पसंद है उनको, आपके साथ में बात करने से उन्हें हैप्पीनेस मिलती है और डियर उनको एक कॉन्फिडेंट लेवल बढ़ता है उनका। कहीं ना कहीं उनको ऐसा लगता है कि आप जो हैं उनके लिए एक तरह से हीलिंग का वर्क करते हैं। जब पार्टनर आपसे बात करते हैं, जब आपके करीब आते हैं तो वो हील होते हैं, अपने आप को हील कर पाते हैं, तो वो चीज यहाँ पर दिख रही है। और डियर ये सेलिब्रेशन आपके साथ में चाहते हैं, आपको अपनी डेस्टिनी में मांग रहे हैं। आपके पार्टनर जो है आपको अपनी डेस्टिनी में चाहते हैं कि यूनिवर्स जो है, डिवाइन जो है, डेस्टिनी में आपको लिख दे किसी ना किसी तरह से। अगर नहीं लिखा है, भूल गए हैं, तो वो चाहते हैं कि आपको उनकी डेस्टिनी में लिखा जाए और आप दोनों का रीयूनियन हो पाए, आप दोनों मिल जाएं। ये चाहत है आपके पार्टनर की, आपको अपनी पहली पसंद मानते हैं। और डियर यहाँ पर रिश्ते पे काम भी किया जा रहा है। पास्ट की बातों को लेकर आपके पार्टनर बहुत सोच चुके हैं, अब वो चाहते हैं कि किसी तरह से आगे बढ़ा जाए, किसी तरह से डिसीजन लिया जाए। इमोशन भरे कप जो हैं उसको रखे हुए हैं साइड में। और डियर ये पार्टनर इस बंधन से बाहर निकलना चाहते हैं। ये जो बंधन है थर्ड पार्टी का, इसमें से निकल के आपके साथ में रीयूनियन चाहते हैं, शादी चाहते हैं, विक्ट्री हासिल करना चाहते हैं।
third party को किनारे करना चाहते हैं, उनकी इच्छा है कि ये third party को वो किनारे करे और डियर ये आपको कमिटमेंट देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अभी आपके पार्टनर जो अगेंस्ट नहीं जा रहे थे फैमिली के, यहाँ पर ये दिख रहा है कि उनको इस रिश्ते पे काम करना है, चाहे उन्हें जो करना पड़े, किसी भी तरह से छुपते छुपाते वो करेंगे आपके लिए, क्योंकि वो अब इस रिश्ते पे काम करेंगे तभी तो वो आपको हासिल कर पाएंगे, तभी तो वो आपको अपनी डेस्टिनी में लिखवा पाएंगे। वरना जब वो कुछ एफर्ट ही नहीं डालेंगे, जब वो इस रिश्ते पे काम ही नहीं करेंगे, तो आपको अपनी डेस्टिनी में कैसे लेके आ सकते हैं। तो यहाँ पर आपके पार्टनर सारी प्रॉब्लम जो उनकी लाइफ में चल रही है, अगर कोई थर्ड पार्टी इन्वॉल्व हो गई है तो वो उस थर्ड पार्टी को हटाएंगे। अगर कोई दिक्कत आ गई है, अगर कोई ऐसी चीजें आपके पार्टनर की लाइफ में इन्वॉल्व हो गई है जहां पर ये डिसीजन नहीं ले पा रहे, कोई हस्बैंड वाइफ वाला सिनेरियो हो गया है या फिर ऐसी सिचुएशन हो गई है, कैरियर इनका प्रॉब्लम कर रहा है, तो ये सब कुछ मेंटेन करेंगे और ये सारी प्रॉब्लम को एक साइड करके आपकी तरफ आएंगे। तो ये है आपके पार्टनर के जज्बात आपके लिए, ठीक है। आप उनकी पहली पसंद हो 100%। हमारा टॉपिक यही है कि उनकी पहली पसंद कौन है, आप या थर्ड पार्टी, तो आप उनकी पहली पसंद हो। चलिए अब हम देखते हैं थर्ड पार्टी के लिए क्या कार्ड्स निकलते हैं। ओके, थर्ड पार्टी के लिए कार्ड्स निकालते हैं और देखते हैं कि आपके पार्टनर की पहली पसंद क्या थर्ड पार्टी है। तो चलिए देखते हैं कि आपके पार्टनर की पहली पसंद थर्ड पार्टी है, थर्ड पार्टी के साथ में क्या कार्ड्स निकलते हैं आपके पार्टनर के। तो चलिए देखते हैं कि आपके पार्टनर के थर्ड पार्टी के साथ में क्या कार्ड्स निकलते हैं। क्या है आपके पार्टनर के थर्ड पार्टी के साथ में रिलेशन, क्या चल रहा है और क्या चाहते हैं अभी आपके पार्टनर, क्या थर्ड पार्टी उनकी पहली पसंद है? तो देखते हैं, पसंद तो किया था जनाब ने इस थर्ड पार्टी को, पर क्या निकलता है। काफी कार्ड्स मैंने निकाल लिए हैं, लगता पूरे ही कार्ड निकल गए हैं, बहुत सारे कार्ड्स आ गए हैं हाथ में और देखते हैं कि क्या बता रहे हैं ये कार्ड्स। बॉटम की एनर्जी भी देखेंगे। चलिए यहाँ पर दिख रहा है पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, पेज ऑफ सोर्ड्स आया है। यहाँ पर है टू ऑफ पेंटिकल्स और डियर नाइट ऑफ वॉन्ड। यही चीज थी जो आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के करीब गए थे, यही चीज थी जो आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के नज़दीक गए थे।
वो चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है, फाइव ऑफ पेंटिकल्स। तो डियर ये third party की पहली पसंद में तो डियर आपके पार्टनर ये जान चुके हैं कि third party की जो पसंद है वो कहीं ना कहीं पैसा है और इस पैसे को लेकर ही ये third party जो है आपके पार्टनर की ज़िंदगी में इन्वॉल्व हुई थी। पर डियर यहाँ तो आपके पार्टनर जस्टिस की उम्मीद कर रहे हैं, ऐसा कैसे हो सकता है? अगर ये इस third party में गए थे, इस third party को आप फैमिली भी मान सकते हैं, इस third party को कोई एक्स गर्लफ्रेंड भी मान सकते हैं। गए तो थे, देखिए यहाँ पर दिख रहा है आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा फायर एनर्जी में आकर गए थे डियर आपके पार्टनर इस third party की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पार्टनर इस third party के लाइफ में गए, इन्वॉल्व हुए। और डियर बॉटम की एनर्जी से जो कार्ड्स हैं वो है 9 ऑफ सोर्ड्स, 4 ऑफ सोर्ड्स। आप देखिए कार्ड्स को, 4 ऑफ सोर्ड्स है, 7 ऑफ कप्स है, ठीक है, 5 ऑफ सोर्ड्स है। third party के बहुत सारे कार्ड्स निकल आए हैं डियर। और यहाँ पर है एस ऑफ वॉन्ड, बॉटम की एनर्जी से एक यहाँ पर है 10 ऑफ सोर्ड्स, ठीक है, 10 ऑफ सोर्ड्स, the empress, ये है बॉटम की एनर्जी। ओके, बात करी जाए बॉटम की एनर्जी के हिसाब से तो डियर यहाँ पर आपके पार्टनर इस third party की तरफ इम्प्रेस होके बहुत ज़्यादा, हो सकता है इस third party में कुछ ऐसी बातें थी, कुछ ऐसी चीज़ें थी जहां पर आपके पार्टनर इस third party की तरफ इन्वॉल्व हुए। हो सकता है इस third party की परवरिश ऐसी रही है कि ये पार्टनर वहां से निकल नहीं पाए हैं, इसीलिए ये उस third party में इन्वॉल्व हो गए थे, इसीलिए आपसे ज़्यादा उस third party को मायने दिया था इन्होंने। पर डियर बात करी जाए, हमारा टॉपिक जो है कि आपके पार्टनर की पहली पसंद कौन है, तो यहाँ पर मुझे ऐसा नहीं लगता है कि ये पहली पसंद थी, क्योंकि यहाँ पर आपको भी दिख रहा होगा सोर्ड्स की इतनी एनर्जी निकली है जहां पर कहा जाता है कि विचारधारा जो है यहाँ पर ऐसा दिख रहा है बहुत ज़्यादा फाइट वाली सिचुएशन दिख रही है, एक दूसरे से ये जो तलवारें हैं वो टकरा रही हैं कहीं ना कहीं आपस में, और यहाँ पर बहुत पेनफुल सिचुएशन का सामना करना पड़ रहा है। बॉटम की एनर्जी बता रही है कि आपके पार्टनर जो है अलोन फील कर रहे हैं, अभी अपने आप को अकेला अकेला रखने की कोशिश कर रहे हैं या आइसोलेशन में जा चुके हैं। अगर बंदे की ये पहली पसंद होती, अगर आपके पार्टनर की ये पहली पसंद होती और उनको ऐसा रियलाइज होता कि यही मेरी पहली पसंद है, मुझे इसी के साथ में रहना है, तो वो कभी भी आइसोलेशन में नहीं जाते और ना ही दुखी होते। तो यहाँ पर अगर ये पार्टनर आइसोलेशन में चले गए हैं, दुखी हो गए हैं, तो डियर यहाँ पर ये लग रहा है कि आप ही उनकी पहली पसंद है, third party नहीं है। बात करी जाए यहाँ पर तो ये कार्ड भी ये बता रहा है कि कुछ ऑप्शन आपके पार्टनर को नजर आ रहे हैं, जैसे कि आपका ख्याल इनको बहुत आ रहा है, क्योंकि ये third party में बिल्कुल भी हैप्पी नहीं है, अपने आप को सेफ फील नहीं कर रहे हैं। जो फीलिंग्स इनको आपके साथ में आती थी वो third party के साथ में बिल्कुल भी नहीं है डियर। आपके पार्टनर को अब यहाँ से निकलने की तो काफ़ी टाइम से एनर्जी थी, पर कोशिश करेंगे, फाइट भी चल रही है, third party के साथ में जो रिलेशन चल रहा है उसमें सेपरेशन चल रहा है, पूरी तरह से फाइट वाला चीज दिख रही है। आपके पार्टनर को एक ऐसा अट्रैक्शन था, एक ऐसी गजब की आस थी इस third party की तरफ बढ़ने की, जहां पर आपके पार्टनर बढ़े, पर डियर बढ़कर इम्प्रेस होकर जो भी इन्होंने पाया है वो दर्द भरा रहा, बहुत तकलीफ भरा रहा। इतना दर्द, इतनी तकलीफ इनको सहनी पड़ी है, वो दर्द वो तकलीफ इनको जीने नहीं दे रही है। इम्प्रेस होना इनका जो इस third party की तरफ एक झुकाव था वो कहीं ना कहीं इस पार्टनर को ये बता रहा है कि ये पार्टनर जो हैं अब अच्छे हाल में नहीं है। तो बात करी जाए कि आपके पार्टनर की पहली पसंद, तो 100% पहली पसंद पहली पसंद ही होती है। बाद में ऑप्शन कितने भी चाहे आ जाएं उसको हम मायने नहीं देते हैं अपनी लाइफ में। तो यहाँ पर आपके पार्टनर भी इस third party को भले ही कुछ भी मानते हो, पर आपको जो वैल्यू उन्होंने दी थी अपनी लाइफ में, आपको जो जगह दी थी ना, वो किसी और को नहीं दे पाएंगे। चाहे वो कितनी भी ज़्यादा आगे बढ़ जाएं, किसी भी थर्ड पार्टी फोर्थ पार्टी में क्यों ना चले जाएं, पर डियर वो प्यार वो नहीं भूल पाएंगे, वो रिश्ता वो नहीं भूल पाएंगे जो फर्स्ट टाइम होता है। फर्स्ट लव is बहुत ही, यानी आप यूँ समझ लीजिए कि पहले प्यार को भूल पाना बहुत मुश्किल है। यहाँ पर जस्टिस की उम्मीद कर रहे हैं आपके पार्टनर। थर्ड पार्टी ने इस कदर उनका दिल तोड़ दिया है, इस कदर उनको पेनफुल सिचुएशन में ले आई है कि आपके पार्टनर जो हैं बहुत दर्द भरी रातों को जी रहे हैं, बहुत ही तकलीफ में जी रहे हैं। आपके पार्टनर इस दर्द भरी रातों को जीते जीते थक गए हैं। उनको लग रहा है कि यहाँ से किसी तरह से निकल जाएं। तो डियर ये पार्टनर अभी अकेला फील कर रहे हैं, अलोन बैठे बैठे बहुत कुछ सोचते हैं, बहुत कुछ समझते हैं और साथ साथ इनकी फाइट भी चल रही है। जब ये सोचने समझने लगते हैं तो इन्हें गलतियां नजर आने लगती है और ये उस थर्ड पार्टी से बातें करते हैं, और जब ये उस थर्ड पार्टी से बातें करते हैं तो इन दोनों के बीच में जो कम्युनिकेशन है इतनी खराब हो जाती है कि दोनों के बीच में फाइट वाली चीजें चालू हो जाती है। बहुत पेनफुल सिचुएशन का सामना करना पड़ रहा है। रातों को नींद नहीं आ रही आपके पार्टनर को, बार बार इनको अपना गिल्ट याद आ रहा है, बार बार अपनी गलती नजर आ रही है। जो नेगेटिविटी इन्होंने आपके साथ में की थी, जो तकलीफ इन्होंने आपको दी थी, जिस भी कारण से इन्होंने इस थर्ड पार्टी के कारण से इन्होंने आपको बहुत हर्ट किया है डियर। यहाँ पर क्लियर तरीके से बता दूं कि ये पार्टनर उन सब बातों को लेकर बहुत कुछ सोच रहे हैं, बहुत कुछ समझ रहे हैं और इनको ये रियलाइज हो रहा है कि ये फैमिली भी थी तो इन्होंने इस फैमिली के चक्कर में आपको बहुत परेशान किया, आपको बहुत ही ज़्यादा परेशान किया। इमोशनली तरीके से भी इन्होंने आपका फ़ायदा उठाया है, आपके साथ में गलत किया है इस थर्ड पार्टी के कारण। और ये सब चीज़ें इनको याद है, इनको पता है कि ये थर्ड पार्टी का जो चक्कर था, जो थर्ड पार्टी के कारण इन्होंने आपके साथ में जो जो चीज़ें की है उससे इन्होंने अपनी लाइफ को बैलेंस से बाहर ले आए हैं, इनबैलेंस कर लिया है। ठीक है, ये नेगेटिविटी जो इन्होंने खुद ने फैलाई है इस थर्ड पार्टी के साथ मिलकर, उस कचरे को ये साफ नहीं कर पा रहे हैं, बिल्कुल नहीं साफ कर पा रहे हैं, उसका रिग्रेट फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा इस बात को सोच रहे हैं कि बैलेंस कैसे किया जाए। इन्होंने अपनी लाइफ को पूरी तरह से कचरा कर लिया आपके पार्टनर ने। लाइफ में एक पल का भी मतलब इनका मान सम्मान सब कुछ कहीं ना कहीं खो गया है इस थर्ड पार्टी के चक्कर में। और डियर आपको तो खो ही दिया इस पार्टनर ने, रिग्रेट फील कर रहे हैं, हर्मिट मोड पर चले गए हैं। कुछ लोगों के पार्टनर अवेकन हो रहे हैं, पर डियर अवेकन कैसे हो सकते हैं, क्योंकि आप जब तक उनके पास नहीं होंगे तब तक ये पार्टनर हील नहीं हो सकता है, ठीक है। तो आपके पार्टनर को यह एहसास है कि आप ही हो जो उन्हें हील करते थे, आप ही हो नंबर 1। तो यहाँ पर बीबी नंबर 1 जो है वो आप ही हो। और डियर ये भले ही कितने लोगों के पास चले जाए, ये आपको जो जगह दी थी वो किसी और को नहीं दे पाएंगे, किसी और को नहीं दे पाएंगे। आप ही उनकी लाइफ हो, आप ही उनकी ज़िंदगी हो, वो ये जानते हैं, क्योंकि वहाँ पे भी आपने कार्ड देखा था क्या निकला था। यहाँ पर थर्ड पार्टी से तो इतना दर्द मिल रहा है, इतनी तकलीफ मिल रही है। ये जो भी इनका एक फायर एनर्जी थी, एक अट्रैक्शन था, एक सेक्सुअल इन लोगों के बीच में जो रिश्ता था वो कहीं ना कहीं ऐसा था कि ये दोनों क्लोज आए थे बहुत ज़्यादा। देखिए यहाँ पर एस ऑफ वॉन्ड है, यहाँ पर डेविल है, यहाँ पर है नाइट ऑफ वॉन्ड। तो ये सब चीज़ें बता रही है एक फायर एनर्जी इन लोगों के बीच में ऐसी हुई थी कि जिसके कारण अट्रैक्शन बढ़ने लगा आपके पार्टनर का, और आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी की तरफ चले गए, या फिर थर्ड पार्टी अट्रैक्ट कर रही थी आपके पार्टनर को अपनी तरफ रोकने के लिए, अपनी तरफ रखने के लिए। इसने बहुत सारे माइंड गेम खेले हैं, बहुत सारी चीजें करी हैं, तो वो चीजें कहीं ना कहीं इस पार्टनर को याद आ रही है, समझ में आ रहा है। सारी चीजों पे जो पर्दा डाल रखा था वो पर्दा अब हटने वाला है और सारी चीज अब पार्टनर के सामने आने वाली है। आप में से काफी लोग ये चीज के लिए पता नहीं कितनी सदियों से, यूं समझ लीजिए कितने महीनों से प्रे कर रहे थे, एक एक दिन आप लोग प्रे कर रहे थे कि थर्ड पार्टी की सारी सच्चाई आपके पार्टनर के सामने आए, तो ये सारी सच्चाई जो है आपके पार्टनर को दिखाई दे रही है। चलिए हम इस पे भी एक वीडियो बनाएंगे कि थर्ड पार्टी की सच्चाई अगर आपके पार्टनर के सामने आती है तो आपके पार्टनर का हाल क्या होगा, ठीक है। यहाँ पर एक टॉपिक मिल गया हमें, और बात करी जाए तो अभी आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के साथ में बहुत ज़्यादा जगलिंग वाले जोन में हैं। दो दो रास्ते उनको दिखाई दे रहे हैं, इधर जाऊं, बैलेंस कैसे करूं, कैसे क्या करूं, फंस तो गया हूं अट्रैक्शन के चक्कर में, पर लाइफ में कुछ ऑप्शन, कुछ ऐसी चीज़ें आ गई है जहां पर आपके पार्टनर जो है परेशान हो रहे हैं। बहुत सारी दिक्कतें दिख रही है डियर, और यकीन मानिए पैसों की तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम इस थर्ड पार्टी ने क्रिएट कर दी है। पार्टनर तो बिल्कुल पूरी तरह से बेवकूफ़ बन चुके हैं इस थर्ड पार्टी के चक्कर में, बहुत ज़्यादा अपना फाइनेंस, बहुत ज़्यादा अपना पैसा जो है गवा चुके हैं। तो आपके पार्टनर देखिए, जहां पर चीज़ें गवाई जा रही है, जहां पर दिल खुश नहीं हो, तो वहां इंसान कैसे खुश रह सकता है, वो कैसे उसकी पहली पसंद हो सकती है। तो यहाँ पर नहीं है, third party उनकी पहली पसंद, third party एक मजबूरी थी, third party एक ज़रूरत थी जो आपके पार्टनर ने ज़रूरत के हिसाब से उसे यूज़ किया और चले गए, वो वाली चीज़ दिख रही है। इसको ऑप्शन की तरह लिया था आपके पार्टनर ने। हाँ, भले ही आपके पार्टनर वहाँ रह रहे हों, कुछ भी कर रहे हों, पर मैं आपको ये बता दूं कि बात करी जा रही है पहली पसंद की, तो पहली पसंद तो आप ही हो, ये third party नहीं है। ओके डियर, तो यहाँ पर मुझे जो दिखा वो मैंने आपको बता दिया है। third party के साथ में सिचुएशन बिल्कुल अच्छी नहीं है। पार्टनर का मन करता है कि उसको कहीं ना कहीं रिजेक्ट कर दे, उस third party को अपनी ज़िंदगी से निकाल फेंके। तो यहाँ पर आपके पार्टनर के दिल में बार बार यही आता है कि इनकी बेवकूफ़ियों के कारण इन्होंने इस third party पे ज़रूरत से ज़्यादा अपना फाइनेंस ख़त्म कर दिया, ज़रूरत से ज़्यादा अपने इमोशंस खर्च कर दिए और हाथ में इनके क्या आया, कुछ भी नहीं। ये third party आपके पार्टनर की बिल्कुल वैल्यू नहीं करती है। ये third party आपके पार्टनर को समय समय पर हर्ट करती रहती है, समय समय पर नीचा दिखाती रहती है किसी न किसी तरह से, और आपके पार्टनर की लाइफ में ये डेविल एनर्जी का यूज़ करती रहती है। तो समय समय पर आपके पार्टनर को सारी चीज़ें समझ में आ रही है और डियर ये जस्टिस की उम्मीद कर रहे हैं। यहाँ पर चाहे वो फैमिली हो, चाहे वो एक्स हो, गर्लफ्रेंड हो, थी था पे ध्यान नहीं देना है डियर। बात करी जा रही है कि पार्टनर खुश हैं या नहीं, तो बिल्कुल भी खुश नहीं है, बहुत सैड फील करते हैं, बहुत दुखी हैं वो इस सिचुएशन में, इस सिचुएशन से निकलना चाहते हैं, लेकिन आपके लिए प्यार है, आपके लिए लव है, अपने इमोशंस को लेके बैठे हुए हैं। I hope आपको रीडिंग जो है अच्छी लगी होगी, टॉपिक अच्छा लगा होगा, कुछ ना कुछ रेजोनेट करा होगा डियर। काफ़ी लोगों को टाइम इंतजार था इस रीडिंग का कि थर्ड पार्टी फर्स्ट चॉइस है या आप, तो यहाँ पर सबसे पहले तो आप ही हैं उनकी first life, first choice. Okay dear, तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है वीडियो को फटाफट से लाइक कर दो यार, और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत thank you. जो लोग सब्सक्राइब कर चुके हो डियर, दोबारा उस बटन को मत दबाया कीजिए, नहीं तो अनसब्सक्राइब हो जाता है, फिर आप कहते हो कि दीदी आपका नोटिफिकेशन नहीं पहुंचा। ओके डियर, और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। Okay, thank you.